नमस्का दोस्तों श्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो के साथ और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कक्षा पांचवी और आठवी बोर्ड प्रिक्षा 2021 के बारे में इसलिए ये वीडियो उन अभिभावकों के लिए भी खास होने वाली हैं जिनके चातर या चातर हैं कक्षा 5 या 8 में अधेनत हैं और स्कूल साथियों के लिए भी तो भूत ही खास होने वाली हैं क्योंकि उनकों भी लंबे अर्शे से काफी इंतजार ताकि आखिरकार इस बा कि कोविड नाइंटिन को चलते हुए सारा काम हो ऐस्ट हो गया ऐसे में शिक्षा भाग के दवारा राजिस्थान के अंदर जो बोर्ड कक्षा है कक्षा दस या फिर कक्षा बारवी के बोर्ड फोरम भरवा लिए और उनकी प्रीक्षा की भी पूरी तैरिक लिए इसको लेकर और आठी की बोर्ड प्रीक्षा का आगे क्या होने वाला क्या इस बार भी प्रीक्षा होंगी या नहीं होंगी विधार्तियों को बगर प्रीक्षा के आगामी कक्षा में प्रमोट किया जाएगा या नहीं किया जाएगा ऐसे ही काफी सारे स्वा हमारे स्कुल साथियों के या विभागों के दुमाग में उठ रही थे तो यहां पर दोस्तों आप सब का इंतिजार वो खतम हो गया है क्योंकि राजिस्थान प्रारमिक शिक्सिया निदेशाले बिक कानेर के दोरा दिशा निदेशा जारी कर दिये हैं इसकी गाइडलाइन वो भी जारी कर दिये हैं और आदेशा वो भी जारी कर दिया है कि कक्सिया पांचवी और आठवी बोर्ड प्रीक्स दो हजार एक्की सा वो हंडेड परसें सा वो आईजित किया जाएगी देखि फिलहाल यहां पे विभाग के दोरा इसकी निसी डेट है वो तो नहीं बताए गई लेकिन एक अनुमान के दोरा बताओं जहां तक मुझे सुचना मिली है तो अप्रेल मा के अंदर कक्सिया पांचवी और आठवी की बोर्ड प्रीक्स है वो आईजित होने वाली है इसलिए आप अपनी तयारी है वो कर ले और यहां पे कहना चाहूँगा देखि निदेशाले बिकानेर के दोरा आदेज जारी की आगए कि इस बार भी कच्छा पांचवी और आठवी के जो बोर्ड फोरम है वो PSP पोर्टल प्राइवेट इसकूल सातियों के लिए इसके लाब गोर्वेंट इसकूल सातियों के लिए जो साला दर्पन पोर्टल उसी से ही बोर्ड फोरम है वो बरवाय जाएंगे यहां पे निदेशाले निए कहा है कि गोर्वेंट इसकूल और प्राइवेट इसकूल जो सातियों है वो पोर्टल के उपर PSP पोर्टल और साला दर्पन पर विधार्थियों का जो डाटा वो अपडेट कर ले यानि विधार्थि के नाम में पिता के नाम में जनम तित्थी में उनके सब्जेट में अगरा वगरा में पूरी जो डिटेल है वो एक बार सही चैक कर ले ये ति उसमें कोई संसोतन करने की आवसेकता है तो आप जल्दी से समय रहते हुए फोर्ण स्टार्ट होने से पहले पहले आप पोर्टल पे स्टुडेंट का डाटा है वो अपडेट कर लिजेगा वरना बाद में आपको दिक्कत आएगी क्योंकि एक बार बोर्ड फोरम भरा जाएगा भरने के बाद उसमें डाटा में करेक्शन होने की कोई संभावना नहीं होती है कर लाट साल के अपन बात करें तब भी काफी सारी स्कूल साथियों के समक्स ये समस्याई थी इसलिए स्कूल सातियों से मैं निवेदन करना चाहूंगा देखे अभी तक भी अगर आपके स्कूल के अंदर कक्षा 1 से लेके कक्षा 8 तक क्योंकि पोर्टल है इन विधार्कियों के लिए साल भर वो खुला रहेगा तो ऐसे में यह थी उनका जो डाटा है अभी तक आपने अपडेट नहीं किया है या फिर पूरी तरह से चेक नहीं किया है वेरिफाई नहीं किया है तो समय रहते आप चेक कर लिजेगा इस्टूडेंट का जो जनम परमाण पतर है आधार कार्ड है उसकी लास्ट क्लास की जो मारक सीठ है अगरा वगरा उसमें क्या उसकी नाम की स अगर इसके अलाव भी कोई student रहा गया है वो ककसा एक से लेके आठ तक की महीं यहां पर बात कर रहा हूं उसमें पांस और आठ की जो student वह भी सामिल हो सकते हैं अगर अभी तक portal पर आपने नहीं चड़ाया तो आप जल्दी से वह चड़ा लिजेगा और मुझे जहां तक लग कर लिजेगा कि कहीं कोई दिक्कत तो नहीं है क्योंकि बात में आपको दिक्कत आ सकती अब नहीं तो आप 10th class में जाके जागरूख होगे तो समय बरबात करने से पहले ही आप अपने जो चातर चातर है उनके नाम की spelling अगरा अगरा आप अपने record से वह मिला लिजेगा चलि और आपको सलेबस के बारे में नहीं पता है तो आप हमारी website पे विजिट कीजेगा और website के home page पे विजिट करने के बाद जहां पर कक्षा 5 और 8 वोड का link है उस page पे आप विजिट कीजेगा वहां पर मैंने पूरी जानकारी है जो भी order आए है जो भी दिशा निर्देश है आपकी सुविदा के यह मने अपलोड कर दी है जाके आप डाउनलोड कीजेगा देखिएगा समझेगा और सलेबस है वह भी आप डाउनलोड कर लिजेगा उसी के नुसार अपने जो विधारती है या फिर जो चातर चातर है उन्हें इससे के नुसार उनके तयारी है वो 2021 को लेकि यह दे आपके कोई कंफ्यूज है कोई स्वाल है तो आप व्यूडियो के नीचे कमेंट कीजेगा मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिस करूँगा लेकिन फिल हाल तक तो देखिए निदेशाले ने यही कहा है कि पोर्टल के उपर जो इस्टुडेंट का डाट नीचे के साहथ तब तक के लिए जयहिन जय भारत